हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो वापस से आप लोगों का स्वागत है jee mains दो हज़ार इक्कीस की सेकंड शिफ्ट में जो पेपर हुआ था पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को, उसका डिस्कशन हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है, ये पेपर अमूमन थोड़ा सा हार्ड था मैं बोलूँगा। जैसे जैसे पेपर आगे बढ़ता जा रहा है उसकी हार्डनेस बढ़ती जा रही है, समझ पा रहे होंगे आप। अगले शिफ्ट में अगर आप दोगे, अगले महीने का जो jee mains दोगे, ऑब्वियसली बात है हार्ड होने वाला है। ठीक है, <clears throat> यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन थोड़ा सा टफ लेवल पे था, टफ तो नहीं बोल सकते ज़्यादा, लेकिन थोड़ा हल्का फुल्का मैं मान सकता हूँ। हालांकि मेमोरी बेस्ड है, मैं भी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ कि यही यहाँ पर ऑप्शन आए थे, लेकिन जो ऑप्शन मेरे पास अवेलेबल है उसके हिसाब से मैं आपको आंसर बता सकता हूँ कि यहाँ पर मुख्य उत्पाद कौन सा होगा। यहाँ पर इथिलीन ग्लाइकोल लिखा हुआ है साहब, इथिलीन ग्लाइकोल लिखा हुआ है और यहाँ पर ऑक्जेलिक एसिड लिखा हुआ है। और हमारे पास अगर एसिड हो और अल्कोहल हो तो हमें एक ही तरीका पता है, उससे हम क्या बना सकते हैं, एस्टर बना सकते हैं। अल्कोहल से एच जाता है, एसिड से OH जाता है, अल्कोहल से एच जाता है, एसिड से OH जाता है। यहाँ पर जो प्रिपरेशन होगी वो साइक्लिक एस्टर की प्रिपरेशन होगी। किसकी प्रिपरेशन होगी? साइक्लिक एस्टर की। अब यहाँ पर होगा क्या, टेम्परेचर क्योंकि बहुत हाई है, टेम्परेचर यहाँ पे दो सौ दस डिग्री सेल्सियस लिया हुआ है तापमान, तो यहाँ पे बंद टूटेंगे और नए बंद बनेंगे। तो ये बंद इसके फेवर में टूटेगा, कौन सा पेरिसाइक्लिक मैकेनिज्म चलेगा, ये बंद इसके फेवर में टूटेगा, ये बंद इसके फेवर में टूटेगा और ये बंद इसके फेवर में टूटेगा। जब ये इसके फेवर में टूटेगा तो यहां से एल्कीन बनेगी C H two double bond C H two plus, जैसे ही ये इसके फेवर में टूटेगा यहां से सी ओ टू गैस और यहां से सी ओ टू गैस रवाना होगी, यानी कि दो मोल सी ओ टू गैस यहां से रवाना होगी, तो हमारा आंसर जो है वो सेकेंड आ जाएगा। यहाँ पर क्या बनेगी, इथीन यहाँ पर फॉर्म हो जाएगी। बात समझ में आती है, सिंपल सा था वैसे तो, लेकिन ठीक है, जिस जितने अपने पास ऑप्शंस अवेलेबल है उसके हिसाब से अपन ने बेस्ट आंसर दे दिया है। निम्नलिखित दी गई अभिक्रिया के लिए सही कथन होगा। देखो सेम टू सेम सवाल चौबीस फेब वाले पेपर में भी आया था, वापस पच्चीस फेब वाले पेपर में आ गया। चौबीस तारीख की यानी कि कल के पेपर में भी आया था, आज के पेपर में भी यही वापस सवाल दोहरा लिया इन्होंने, पच्चीस सॉरी हाँ पच्चीस फेब के पेपर में भी दोहरा लिया। यहाँ पर इन्होंने वही एनिलीन का कंसंट्रेट है H N O three H two S O four के साथ रिएक्शन किए, नाइट्रेशन कराने की कोशिश की है, ऑर्थो मेटा पैरा बन रहा है। अगर आपने कल का पेपर प्लीज एक बार देख लिया होता तो शायद हो सकता है देख लिया हो तो आपका मौका बन गया होता कि भैया यहाँ पे ऑर्थो मेटा पैरा तीनों तरह के प्रोडक्ट बनना संभावित था। तीनों तरह के प्रोडक्ट बनते हैं, जिसमें सबसे कम प्रोडक्ट जो बनता है वो ऑर्थो वाला बनता है, सबसे ज्यादा इक्यावन परसेंट यहाँ पर पैरा वाला बनता है और मेटा वाला सैंतालीस परसेंट बनता है। जो भी मास्टर आप लोगों को पढ़ाए होंगे सब ये चीज बताते ही बताते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। इक्यावन दो और सैंतालीस का जो रेशो है, यहाँ पर सैंतालीस परसेंट बनने का जो यहाँ पर मुद्दा है वो क्या था, एनिलीनियम आयन बनके यहाँ पर मेटा प्रोडक्ट बन जाता है। यहाँ पर बोल रहा है एन एच टू समूह ऑर्थो पैरा निर्देशित होता है एवं उत्पाद तीन का निर्माण नहीं होगा।
भैया एन एच टू समूह ऑर्थोपैरा निर्देशित होता है, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन यहाँ पर सैंतालीस परसेंट उत्पाद तीन भी बन रहा है, तो पहला ऑप्शन हमारा गलत हो गया, फर्स्ट ऑप्शन को काटेंगे। दूसरा बोल रहा है अभिक्रिया संभव है एवं मुख्य उत्पाद दो होगा, बिल्कुल सही बात है, मुख्य उत्पाद हमारा दो होगा, उसमें इक्यावन परसेंट बन रहा है, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही है। मुख्य उत्पाद तीन होगा, गलत बात है भैया, वो सैंतालीस परसेंट बन रहा है। अभिक्रिया में नाइट्रेशन के स्थान पर सल्फोनीकरण होगा, अबे बकवास बात कर रहा है, नाइट्रेशन दिया हुआ कंसंट्रेट है H N O three H two S O four, मिश्रित अम्ल है, इससे यहाँ पर जो इलेक्ट्रोफाइल बन के आता है वो एन ओ टू प्लस बन के आता है। तीसरा प्रोडक्ट बनने की संभावना तो ये थी बेटा कि ये एन एच टू जो है, क्योंकि यहाँ पे अम्ल दिया हुआ है तो अम्ल के वजह से यहाँ पर ये जो एन एच टू है वो एनिलीनियम आयन में बदल जाता है और एनिलीनियम आयन का जो है बहुत अधिक माइनस आई प्रभाव होने के कारण यहाँ पर मेटा पर ये एन ओ टू जुड़ने लग जाता है। बात समझ में आ रही है? तो मेटा वाला प्रोडक्ट इसलिए ज़्यादा बनता है। पिछले बार भी हमने जब डिस्कस किया था jee main का पेपर तो उसमें भी ये मैंने रीजन बता दिया था क्यों ऐसा होता है। माल्टोस के अल्फा एनोमर की सही संरचना बताओ। माल्टोस किससे बनता है सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए, मैं हमेशा याद करवाता हूं। माल्टोस का मतलब two into G, two into G का मतलब क्या है, अल्फा ग्लूकोपायरेनोस, और दूसरा आइटम भी क्या होता है, अल्फा ग्लूकोपायरेनोस, दोनों अल्फा ग्लूकोपायरेनोज ही होते हैं। और अल्फा ग्लूकोपायरेनोज अल्फा ग्लूकोपायरेनोज एक दूसरे से C one C four glucosidic या ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से जुड़े होते हैं। किससे जुड़े होते हैं? ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, जो कि एक ईथर लिंकेज होता है। दो alpha glucopyranose, alpha D glucopyranose, ज्यादा यहाँ पे इसको अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज लिखेंगे, ज्यादा बढ़िया रहेगा। माल्टोज जो है वो जी प्लस जी से बनता है, टू इंटू जी से बनता है, यानी कि अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज। अल्फा के बारे में मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि ट्रिपल ए बी वाली ट्रिक लगा सकते हो आप, है ना, ट्रिपल ए बी। तो यहां पर देखते हैं आप ए ए बी ए वाली trick, sorry A A B A वाली ट्रिक बताई थी मैंने आपको, अबाव अबाव बिलो अबाव, यहां पर एक ही बी आता है इसलिए इसको अल्फा बोलते हैं। अब यहां पर हमें क्या ढूंढना है, जो हमारा यहां पर हेवोर्थ प्रक्षेपण दिया हुआ है उसमें A B A A B A वाली चीज कहां पर आ रही है। तो ए बी बी ए से मतलब क्या है, above above below above, above above below above. तो यहां पर देखेंगे, यहां पर ये दो ओ एच जो है वो नीचे की तरफ आ रहे हैं, तीसरा ओ एच ऊपर की तरफ आ रहा है। फिर यहां पर भी देखेंगे तो ये ओ एच, ये ओ एच नीचे की तरफ, ये ओ एच ऊपर की तरफ, ये नीचे की तरफ आ रहा है। ठीक है, हमें बेसिकली अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज की संरचना को जानना है कि अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज सही कहां पे लिखा हुआ है। दोनों अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज है, दोनों अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज, बहुत टिपिकल से स्ट्रक्चर है, गड़बड़ ना हो जाए, अपने को गड़बड़ नहीं करनी, आराम से तसल्ली से करेंगे। ठीक है, यहां पर आप देखो ये वाला यौगिक और ये वाला यौगिक एक जैसा है, तो हो सकता है ये दोनों अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज हो। फिर यहां पर अगर अपन देखेंगे तो यहां पर O H ऊपर की तरफ आ रहा है, जबकि यहां पर O H नीचे की तरफ आ रहा है, यानी कि सेकंड ऑप्शन तो हो नहीं सकता क्योंकि दोनों अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज है और अल्फा मतलब C one carbon, anomeric carbon पे चीजें चेंज होती है।
Alpha D glucopyranose beta D glucopyranose में ये तो अंतर है, सी वन कार्बन पे OH की स्थिति ऊपर है या नीचे। फिर यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर OH फिर से ऊपर आ रहा है, यहाँ पर OH नीचे आ रहा है, यानी कि ये भी नहीं हो सकता। यहां पर देखते हैं, यहां पर भी OH ऊपर आ रहा है, यहां पर भी OH नीचे आ रहा है, तो ये भी नहीं हो सकता। अरे सारे ऑप्शन ही खत्म हो गए, एक ही ऑप्शन बचा है जिसमें दोनों OH नीचे स्थान पर आ रहे हैं, यानी कि पहला आंसर हमारा हो जाएगा। बहुत सिंपल सा सवाल हो गया, इसमें तो कोई ट्रिक लगाने की जरूरत भी नहीं है। ये आपका सी वन हो गया, ये आपका सी फोर हो गया, one two three four five और छठा कार्बन बाहर रहता है, one two three four five और छठा कार्बन बाहर रहता है। अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज में यहाँ पर बिलो बिलो अबाव बिलो वाली सिचुएशन लगा लो, या अबाव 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 बिलो वाली लगा लो, दोनों एक ही बात है। या आप नहीं भी लगाना चाहते हैं इसको हटा दो, आप सीधे यहाँ पे खेल खेल लो। यहाँ पर तो दोनों ही अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज से दिख ही रहा है यहाँ पर सीधे सीधे, एक अल्फा बना रखा है दूसरा बीटा बना रखा है, ज्यादा सोचने की आवश्यकता भी नहीं। बस ये पता होना चाहिए था, ये जरूर पता होना चाहिए था कि माल्टोज जो होता है वो दोनों अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज होता है। निम्नलिखित दिए गए यौगिकों के लिए के का सही क्रम होगा। अब के का मतलब क्या है? एसिडिक स्ट्रेंथ, यानी कि अम्लीय सामर्थ्य जो होता है वो के के कैसा होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है ना, समानुपाती होता है अम्लीय सामर्थ्य के के। तो हमें अम्लीय सामर्थ्य निकालना है। सब अम्लीय सामर्थ्य कैसे निकालते हैं? H निकालो माइनस बनाओ, H निकालो माइनस बनाओ, H निकालो माइनस बनाओ, H निकालो माइनस बनाओ, ठीक है। संयुग्म क्षार की स्थायी का क्रम देखेंगे, जो संयुग्म क्षार ज्यादा स्थायी होगा उसका अम्लीय सामर्थ्य ज्यादा होगा। ये तीन तो कार्बोक्सिलिक अम्ल है, ये फिनॉल था, इसको तो हटा दो। तीन कार्बोक्सिलिक अम्ल जो होंगे वो फिनॉल से ज्यादा अम्लीय होंगे। अब यहाँ पर इस एन ओ टू का कौन सा प्रभाव लग रहा है? माइनस एम और माइनस आई, जबकि सी एच थ्री का कौन सा प्रभाव लग रहा है? प्लस आई। यहाँ पर कुछ नहीं लग रहा। मुझे ऋणायन को स्थायी करने के लिए इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह चाहिए या इलेक्ट्रॉन दाता समूह, इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह चाहिए। तो यहाँ पर सी वाला जो है वो इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह है, यानी कि सबसे ज्यादा सी का होना चाहिए, फिर ए का होना चाहिए, फिर बी का होना चाहिए और सबसे अंत में डी का होना चाहिए। तो सी ए बी डी देखो, यहाँ तो डी से शुरुआत है, यहाँ पर भी डी से डी से सी वाला। तो इसमें भी सोचने की आवश्यकता नहीं थी क्योंकि जो ऑप्शन है उसमें सी एक ही ऑप्शन में ऐसा दिख रहा है, सबसे ज्यादा अम्लीय सी होगा। ये तो कोई भी बच्चा, ये सबसे तुच्छ सवाल था, सबसे आसान सवाल मैं अभी तक का मान रहा हूं उसको। निम्नलिखित दिए गए परिवर्तन के लिए अभिकर्मकों का सही क्रम चुने। अब ये फिर से लॉजिकल सवाल है थोड़ा सा, अगर आपको इसमें डायरेक्शन इफेक्ट यानी कि निर्देशन नहीं पता कि कौन कहाँ पे किसको निर्देशित करता है तो आप नहीं कर पाओगे, आपके लिए नहीं है फिर ये, ठीक है। यहाँ बेंजीन दिया हुआ है, यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो इथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, एन ओ टू जुड़ा हुआ है, बी आर जुड़ा हुआ है, तीन ग्रुप पे तीन जुगाड़ चाहिए कम से कम। तो पहले से ही चालू करते हैं, क्या पता पहले से हमारा आंसर आ जाए। सबसे पहले C H three C O C L दिया हुआ है और A L C L three दिया हुआ है। तो C H three C O C L और A L C L three क्या करेंगे, एल्यूमिनियम के पास रिक्त कक्षक है, क्लोरीन के पास लोन पेयर है, वो अपने लोन पेयर इसको देगा और यहाँ से असाइलियम धनायन बना देगा। क्या बना देगा? असाइलियम धनायन बना देगा। ये बेंजीन पर आक्रमण करने के लिए रेडी है असाइलियम धनायन। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन का नाम आपने सुना होगा। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन कराएंगे तो यहाँ पर आपका ये जुड़ गया C O C S three. क्या जुड़ गया साहब? C O C S three. अगला आइटम दिया है zinc H G S C L, यानी कि क्लीमेंसन अपचयन की बात करिए, क्लीमेंसन रिडक्शन की बात करिए साहब, क्लीमेंसन अपचयन की बात करिए, सी ओ को उड़ा देगा और किस में बदल देगा? एल्केन में बदल देगा, यानी कि C H two C H three आ जाएगा। C H two C H three आने के बाद B R two F E के साथ यहाँ पर अभिक्रिया कराइए, यानी कि हेलोजिनीकरण करवाया हुआ है एरोमेटिक रिंग का। अब ये जो हमारे पास अल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ है ये कैसा है? प्लस एच और प्लस आई प्रभाव रखता है और इसकी वजह से कहां पर जुड़ेगा बी आर, या तो ऑर्थो पे या पैरा निर्देशित होता है। तो या तो ऑर्थो पे जोड़ेंगे या पैरा पे। हमारे पास पैरा पे जोड़ने के लिए बना हुआ है तो हम सीधे पैरा पे ही जोड़ते हुए चलेंगे। यहाँ बी आर लगा देंगे और यहाँ ई टी लगा देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या दिया हुआ है? H N O three H two S O four, nitration कराना है साहब, एन ओ टू प्लस को जोड़ना है। एन ओ टू प्लस को किसके हिसाब से जोड़ेंगे? बी आर का प्रभाव होता है साहब माइनस आई और ई टी का प्रभाव होता है प्लस आई। हालांकि बी आर और ई टी दोनों ही ऑर्थो पैरा निर्देशित होते हैं, लेकिन हमें देखना किसके हिसाब से? ई टी के हिसाब से। जब दो समूह लगे हों तो उनमें से जो ज्यादा इलेक्ट्रॉन दाता समूह उसके हिसाब से हमें इलेक्ट्रोफाइल को जोड़ना होता है। तो इसके हिसाब से जोड़ेंगे, ई टी यहाँ पे लग जाएगा, एन ओ टू इसके ऑर्थो स्थिति पर लग जाएगा क्योंकि पैरा तो ब्लॉक कर रखा है बी आर ने, तो E T N O two B R तीनों लग गए, E T N O two B R, पहला ही हमारा आंसर आ गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। अगर आपने सेकंड ऑप्शन से इसको किया होता, थोड़ा सा देखो यहाँ पे समझने की कोशिश करना, सेकंड ऑप्शन से किया होता तो सबसे पहले आप बेंजीन पर बी आर बना के आते, फिर इसका क्या करते, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन करते। तो फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन करते तो बताओ मेजर मुख्य उत्पाद कौन सा बनता? मुख्य उत्पाद बनता आपका बी आर यहां पर और C O C S three यहां पर, C O C S three यहां पर बनता, पैरा स्थिति पर C O C S three जुड़ता है ना। फिर जिंक एच जी एस एल डालते हैं, सी ओ हट जाता है यहां से, C H two C S three, फिर नाइट्रेशन करते तो ऑब्वियसली बात है एन ओ टू बन इससे भी सकता था, सेकंड वाले से भी बन सकता था, लेकिन बनने की यहां पर बोल रहा है इस परिवर्तन के लिए अच्छे से अच्छा हमें क्रम चुनना है, तो उसके लिए पहला सबसे अच्छा क्रम है जिससे यहां पर बेंजीन में इलेक्ट्रॉन घनत्व बढ़ जाएगा। ई टी लग गया है साहब, ई टी लगने से बेंजीन में इलेक्ट्रॉन घनत्व बढ़ गया, जबकि बी आर लगने से बेंजीन का इलेक्ट्रॉन घनत्व क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो आगे के रिएक्शंस के चांसेस जो है वो बहुत डिक्रीज हो जाएंगे, उसकी मात्रा उतनी अच्छे से नहीं आ पाएगी। तो हमें बढ़िया से बढ़िया मेथड ढूंढ के निकालना है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट दिया हुआ नाइट्रेशन, नाइट्रेशन दिया हुआ है तो देखो यहाँ पर क्या हो सकता है। अगर मैं नाइट्रेशन की बात करूं यहाँ पर, तो यहाँ पर बेंजीन लगा हुआ है, नाइट्रेशन करूंगा इस बेंजीन का तो एन ओ टू ग्रुप जुड़ जाएगा, एन ओ टू ग्रुप जुड़ गया, फिर फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन करानी है, होएगी ही नहीं, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन होएगी नहीं, क्योंकि नाइट्रोबेंजीन पर फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन और फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन नहीं होती। जब बेंजीन पर स्ट्रॉन्ग माइनस एम, प्रबल माइनस एम माइनस आई वाले जुड़ जाते हैं तो Friedel Craft acylation, Friedel Craft alkylation बंद हो जाती है, यानी कि थर्ड नहीं हो सकता, तीसरा हमारा नहीं हो सकता। चौथा करने की कोशिश करते हैं, चौथे में बताओ फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन हो रहा है सबसे पहले, फिर जिंक एच जी एस लग रहा है, यानी कि सीधे सीधे मैं C H two C H three तक तो पहुंचा दूं, यहां तक का प्रोसेस तो वो का वही है। फिर उसके बाद नाइट्रेशन कराने को बोल रहा है साहब, तो इसका नाइट्रेशन कराएंगे तो ऑर्थो या पैरा पे जुड़ेगा एन ओ टू ग्रुप, तो कहाँ जोड़ेंगे बताओ। बेहतरीन तो ये है कि आप सर यहाँ पर पैरा स्थिति पर एन ओ टू को जोड़ दो, जिससे आपका रिपल्शन विपल्शन की भी कहानी खत्म हो जाए। थोड़ा सा यहाँ टू लिखने में मुझे समस्या आ रही है, कोई बात नहीं है, लेकिन चलता है, है ना। तो समझ गए ना आप, एन ओ टू लगेगा यहाँ पे, <clears throat> कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर एन ओ टू लग गया साहब। अब एन ओ टू जो लगा है वो उसका फिर हमें क्या करना है, B R two F E के साथ ट्रीट करना है। अब B R two F E के साथ ट्रीट करना है, इसकी वजह से बी आर कहाँ जुड़ेगा, ऑर्थो पे, इसकी वजह से मेटा पे। तो ई टी के पास अब की बार क्या आ गया साहब, ई टी के पास आ गया हमारा बी आर और नीचे क्या लगा हुआ है हमारा एन ओ टू। ऐसा तो दिख नहीं रहा, ई टी के पास एन ओ टू लगना चाहिए था। यानी कि सबसे बेस्ट मेथड हमारे पास पहला वाला है और हमारा आंसर भी पहला वाला ही है। दूसरा वाला भी हमारा आंसर हो सकता था, लेकिन जो क्वालिटी फर्स्ट वाले में मिलेगी वो सेकंड वाले में नहीं मिलेगी, तो हमें बेस्ट से बेस्ट ऑप्शन चुनना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिक्स क्वेश्चन क्या है हमारा। देखो कंसेप्ट देखो, एरोमेटिक का सवाल दे दिया उसने, डायरेक्शन इफेक्ट का, उससे पहले आपको एसिड बेस का सवाल दे दिया, आपको बायोमोलिक्यूल से सवाल दे दिया, फिर एरोमेटिक से सवाल दे दिया, और फिर ये आपको ग्लाइकोल ग्लाइकोल यानी कि ऐसे वो कार्बोक्सिलिक एसिड वाले चैप्टर से सवाल दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पर वापस से इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन की बात कर रहा है, यानी कि इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया की बात कर रहा है, इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया। H two S O four जो है वो आपको क्या देगा साहब, H plus देगा। अब यहाँ पे पाई बॉन्ड पे H plus का योग करना है, किस हिसाब से करना है, मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार। पाई बॉन्ड इस H plus को इलेक्ट्रॉन देगा और देने के बाद बताओ H कहाँ जुड़ेगा, इस तरह से जुड़ेगा जिससे बनने वाला धनायन स्थायी धनायन बने। कहाँ धनायन बन गया, हमारा इलेक्ट्रोफाइल तैयार हो गया है, हमारा इलेक्ट्रोफाइल तैयार हो गया है। यहाँ पर दो कंसेप्ट छुपे हुए थे, एक तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन वाला, अब दूसरा इस इलेक्ट्रोफाइल को कहाँ जुड़ना है, बेंजीन पे, यानी कि इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, यानी कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन स्नेही एरोमेटिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया, इलेक्ट्रॉन स्नेही एरोमेटिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया है बेंजीन पर। अब इस बेंजीन पर मुझे इस इलेक्ट्रोफाइल को जोड़ना है साहब, तो कहीं पर भी जोड़ सकता हूं जोड़ने में तो, लेकिन जोड़ना स्टार्ट कहां से करूंगा, यहां से। एक दो तीन चार, चार कार्बन है और चार कार्बन में तीसरे कार्बन पर एन ओ टू जुड़ा है। अब ढूंढो इसको, अब ढूंढो इसको, पहला दूसरा तीसरा फोर्थ आपका आंसर हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट। ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, वो हो नहीं सकता, फोर्थ होगा। आप समझ सकते हो क्यों नहीं हो सकता, सिंपल, इतना सिंपल सवाल है इसकी कोई हद नहीं है। ये ये फिर से थोड़ा सा टिपिकल सवाल है, इसके बारे में जानकारी हमें होती नहीं ज़्यादा कर, तो इसके बारे में बताऊं तो ये ऑक्सो प्रोसेस के नाम से फेमस है। किसके नाम से, ऑक्सो प्रोसेस के नाम से फेमस है। देखो कुछ क्वेश्चंस उसने टिपिकल डाले, मैं मान सकता हूँ, आप लोगों की गलती नहीं, परेशान नहीं होना, गड़बड़ नहीं है कुछ भी। देखो यहाँ पे होता क्या है, ये हमारी एल्कीन है, ये हमारा कार्बोनिल ग्रुप है, सी सी ओ ग्रुप दिया हुआ है ना, सी ओ। और एक काम करते हैं, हम यहाँ पर हाइड्रोजन को इस तरह से रख लेते हैं। ये हाइड्रोजन देखो, ये एल्कीन यहाँ पर इस पर अटैक कर रही है, C triple bond O plus यहाँ पे माइनस होगा। ये हाइड्रोजन जैसे ही पाई बॉन्ड इस पे अटैक करेगा तो ये हाइड्रोजन इसको मिल जाएगा, और एक हाइड्रोजन हम किसको दे देंगे, एक हाइड्रोजन हम इसको दे देंगे। जैसे ही इस पाई बॉन्ड ने अटैक किया, ये पाई बॉन्ड इसके फेवर में टूटेगा, ऑक्सीजन के फेवर में। ध्यान से समझना, C triple bond O, carbon monoxide लिखा है, सी ट्रिपल बॉन्ड ओ लिखा है, ये पाई बॉन्ड हमने कार्बन को दिया, यहाँ पे पाई बॉन्ड इस ऑक्सीजन के फेवर में टूटा, एक हाइड्रोजन हमने इस कार्बन को दिया, एक हाइड्रोजन यहाँ जो धनायन बनने वाला था, एक हाइड्रोजन हमने उसको प्रोवाइड कर दिया। हो क्या रहा है यहाँ पर, यहाँ एक हाइड्रोजन बन गया, यहाँ पर एक कार्बन जुड़ा है, यहाँ पर एक कार्बन जुड़ा है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन जुड़ा है और एक हाइड्रोजन जुड़ा है, यानी कि चार कार्बन तो पहले से हमारे पास थे, एक अल्डिहाइड समूह और एक्स्ट्रा जुड़ गया। यहाँ एक दो तीन चार ही कार्बन है, यहाँ एक दो तीन चार कार्बन है, लेकिन पाई बॉन्ड आ रहा है, पाई बॉन्ड हट चुका है साहब। एक दो तीन चार पांच कार्बन है और चौथे कार्बन पर अल्डिहाइड आ रहा है। ये सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। समझ पा रहे हो आप क्या है, सी ट्रिपल बॉन्ड ओ लिखा है, पाई बंध ने उस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन दिए हैं, ठीक है। नॉर्मल क्या बोलते हैं इसको, आप बात करोगे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की बात चल रही है। इस पाई बॉन्ड ने इस पे न्यूक्लियोफाइल की तरह अटैक किया, ये बॉन्ड इसके फेवर में टूटा, ठीक है। ये हाइड्रोजन ने जैसे ही यहाँ पे कार्बन बनने वाला होगा वो इलेक्ट्रॉन दे देगा और एक हाइड्रोजन यहाँ से इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो ये पूरा प्रोसेस हो गया, ऑक्सो प्रोसेस, ठीक है। आप ऐसे भी समझ सकते हो कि एच टू और सी ओ मिलके एच टू और सी ओ मिलके एक अल्डिहाइड ग्रुप का निर्माण करते हैं और ये अल्डिहाइड ग्रुप जो है वो इस एल्कीन पर ऐड हो जाएगा, ये अल्डिहाइड ग्रुप इस एल्कीन पर ऐड हो जाएगा, जितने भी कार्बन होंगे एक एक्स्ट्रा कार्बन लग जाएगा। लास्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कितने यौगिकों में कार्बोक्सिलिक क्रियात्मक समूह उपस्थित है, यानी कि इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है। सबसे पहला दिया हुआ है सल्फानिलिक अम्ल। सल्फानिलिक अम्ल कौन से चैप्टर, अरे केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, देखो पढ़ना सारे चैप्टर जरूरी है, शुरुआत से बोलते आए हैं कि भैया biomolecule, polymer, chemistry everyday life, ये तीन चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ लो। यहाँ पर एन एच टू लगा दिए, यहाँ पर एस ओ थ्री एच लगा दिए, ये सल्फानिलिक अम्ल है। पिक्रिक अम्ल, पिक्रिक अम्ल तो चलो आपने बना लिया होगा, इतनी तो गारंटी देते हैं। O H, यहाँ पर N O two, N O two और एन ओ टू। एक पिक्रिक अम्ल तो अच्छे अच्छे बच्चे भी याद कर लेते हैं, ठीक है, तो पिक्रिक अम्ल की टेंशन नहीं है हमें। ये पिक्रिक अम्ल है साहब, ये सल्फानिलिक अम्ल है। और एस्पिरिन की बात करें तो एस्पिरिन क्या होता है, एस्पिरिन भी आपने बना लिया होगा, यहाँ पर सी ओ एच और यहाँ पर O C O C S three है ना, टू एसिटॉक्सी बेंजीनोइक एसिड है ना, टू एसिटॉक्सी बेंजीनोइक एसिड। और एस्कॉर्बिक एसिड की बात करें, ये थोड़ा सा टिपिकल है, देखो मेमोरी बेस्ड सवाल है, क्या पता एस्कॉर्बिक अम्ल आया नहीं आया मुझे भी नहीं पता, लेकिन अगर एस्कॉर्बिक अम्ल की बात करें तो एस्कॉर्बिक अम्ल का स्ट्रक्चर मैं आपको बना के बता दूं, ठीक है।
यहाँ पर O H, यहाँ पर O H। हमें क्या देखना है कि किन में कार्बोक्सिलिक अम्ल उपस्थित है। पहले में तो नहीं है, दूसरे में भी नहीं है, तीसरे में कार्बोक्सिलिक अम्ल है, चौथे में भी कार्बोक्सिलिक अम्ल नहीं है, केवल केवल किसमें है, एस्पिरिन में कार्बोक्सिलिक अम्ल है। यानी कि अगर मैं इसका सॉल्यूशन बनाऊं तो इसका आंसर कितना आएगा, एक इसका आंसर आएगा। अगर मान लो इसमें एडिपिक एसिड दिया होगा, जैसे मैंने काफ़ी सारे कुछ और बच्चों से भी बात की थी, उन्होंने एडिपिक एसिड के बारे में बताया कि सर एडिपिक एसिड भी आया था। तो यहाँ पे अगर एडिपिक अम्ल दिया होता, एडिपिक अम्ल याद आ रहा है आपको, ओम्स गैप्स वाली बात, ओम्स गैप्स वाली बात याद आनी चाहिए। तो एडिपिक अम्ल का मतलब क्या है, यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एक दो तीन चार, यहाँ पर कार्बोक्सिलिक छह कार्बन का होता है, ठीक है, छह कार्बन का होता है, नायलॉन सिक्स सिक्स का मोनोमर। तो यहाँ पर कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलिक है, अगर एडिपिक अम्ल दिया होगा तो आंसर दो आ जाएगा। वो आपको देखना है आपके पेपर में एडिपिक अम्ल आया था या नहीं आया था, ठीक है, वरना एक आंसर आएगा, ठीक है। तो ये कुल कुल मिला के पेपर था, ठीक है, शिफ्ट टू का थोड़ा सा हार्ड था, मैं मान सकता हूँ, थोड़ा सा नहीं काफ़ी ज़्यादा हार्ड था। देखो थर्टी परसेंट तो इस पेपर के बारे में वो बोल सकता हूँ कि थर्टी परसेंट आप लोगों के लिए हार्ड पड़ा हुआ, लेकिन अगेन वापस से कह रहा हूँ N C E R T based problem आ रही है, दो तीन कॉन्सेप्ट को मिक्स करके प्रॉब्लम बना रहे हैं, उनको पता नहीं चल पा रहा है किस तरीके से वो प्रॉब्लम्स को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, है ना, किस तरीके से वो प्रॉब्लम्स को बना रहे हैं, बस बना दे रहे हैं वो प्रॉब्लम, कुछ भी अल्टप्पे में कैसे भी प्रॉब्लम्स बना के निकल रहे हैं। खैर कोई खतरे वाली बात नहीं है। इस पेपर में एरोमेटिक से ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे और आपने देखा होगा क्वेश्चंस रिपीटेड फॉर्म में भी आ रहे हैं, क्वेश्चंस रिपीटेड फॉर्म में भी आ रहे हैं। तो best of luck for your next exam, ठीक है ना, जब भी आपका होगा आप होपफुली पूरी एन सी ई आर टी को रीड करके ही जाएंगे, ठीक है। धन्यवाद।